इसका सपोर्ट लेवल हम देखेंगे तो सपोर्ट लेवल इसका आता है फोर हंड्रेड फिफ्टी फाइव रुपीज़ का और करंट में जो शेयर है अपने सपोर्ट लेवल से काफ़ी ऊपर ट्रेड करता हुआ दिखाई देता है। इसके पहले जो शेयर का हाई गया था वो था five hundred twenty rupees sixty पैसे का, जो शेयर ने थर्टी फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर को बनाया था। अब आने वाले समय में शेयर और किस लेवल तक जा सकता है, तो मेरा ये मानना है कि शेयर में आने वाले समय में काफ़ी अच्छी पोटेंशियल है और शेयर आसानी से यदि हम लंबे समय तक बने रहते हैं तो इसका जो छः से सात महीने का जो अगला टारगेट है वो लगभग छः सौ रुपये तक जा सकता है। आज की इस वीडियो में हम एनालाइज करेंगे Quick Heal Technologies Limited के शेयर को। Quick Heal Technologies Limited India की मल्टीनेशनल software company है जो कि सिक्योरिटी सर्विस प्रोवाइड करने का काम करती है। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे इस शेयर के रेसिस्टेंस लेवल, सपोर्ट लेवल और इसका लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म टारगेट। साथ ही हम कंपनी के फाइनेंशियल डेटा को भी एनालाइज करेंगे। तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक, जहां हम आज एनालाइज करने जा रहे हैं Quick Heal Technologies Limited के शेयर को। दोस्तों साथ ही यदि आप मेरे चैनल नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। सबसे पहले मैं आपके सामने दो चार्ट को यहाँ पे शो कर रहा हूँ। एक में हमारे पास है quick heal का शेयर और दूसरा मेरे पास है निफ्टी। तो हम देखेंगे कि निफ्टी ने और जो quick heal के शेयर ने इसमें पिछले एक महीने के अंदर क्या रिस्पांस दिया था, कितना रिटर्न दिया है अपने शेयर होल्डर्स को। तो मैं यहाँ पे चार्ट के मैं क्विक हील्स के शेयर को एनालाइज कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं आ रहा हूँ फर्स्ट जनवरी को। तो फर्स्ट जनवरी को मैं यहाँ पर स्केल ड्रॉ करता हूँ। देखते हैं कि क्विक हील्स ने एक इस ड्यूरेशन में हमें कितना रिटर्न दिया था। तो यहाँ हम देखेंगे कि क्विक हील्स ने अपने जो ट्वेंटी एट डेज़ के अंदर अपने शेयर होल्डर्स को 49% का रिटर्न दिया है। साथ ही हम यहाँ पे देखते हैं जन, जनवरी फर्स्ट से लेकर के आज तक निफ्टी का क्या रिटर्न दिया है सेम ड्यूरेशन में। तो यहाँ पे मैं स्केल ड्रॉ कर रहा हूँ फर्स्ट जनवरी को निफ्टी का। तो निफ्टी का जो रिटर्न हमें मिलता है सेम पीरियड पे, तो उसको हम देखेंगे तो हमने यहाँ पे देखा है कि जो निफ्टी का रिटर्न है सेम पीरियड में वो है 4.68% का। तो यहाँ पे क्लियरली दिखाई देता है कि जो निफ्टी का रिटर्न है सेम पीरियड में वो है 4.64% का। वहीं जो अगर हम quick heal की ओर देखते हैं तो quick heal ने लगभग 50% का रिटर्न दिया है अपने शेयर होल्डर्स को सेम पीरियड में। शेयर का प्राइस जो कि फर्स्ट जनवरी को था थ्री हंड्रेड फिफ्टी वन रुपीज़ का, वो बढ़ करके हो गया फोर एटी सिक्स रुपीज़ का टिल डेट, जबकि शेयर का हाई गया था उस सेम पीरियड में फाइव हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का। वहीं हम निफ्टी को देखते हैं कि फर्स्ट जनवरी को निफ्टी का जो लो था वो था twenty one thousand five sixty nine rupees का, और जो अभी है उसका जो शेयर निफ्टी के जो क्लोजिंग है वो है ट्वेंटी वन सेवन एटी फोर का, जबकि निफ्टी ने अपना हाई दिया था twenty two thousand one one seven का सेम पीरियड में। शेयर NSE और बीएसई दोनों ही स्टॉक एक्सचेंज में ट्रेड होता है।
इसकी मार्केट का टर्नओवर है one three eight seven point four nine lakh की। शेयर का प्राइस वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के अपने लो से बढ़ता हुआ five hundred twenty two rupees sixty पैसे तक बढ़ा था। करंट में शेयर का प्राइस है four eighty six point two five rupees का। वॉल्यूम इसके अंदर है two ninety two one zero four की। कंपनी के कुछ इंपॉर्टेंट डेटा को हम एनालाइज करेंगे तो देखते हैं कि क्या इसमें शेयर की Performance है। तो शेयर का पी रेशो है three hundred nineteen point seven का, अर्निंग पर शेयर है वन पॉइंट फोर फाइव की, सेल है eighty one point nine two crore की, शेयर की फेस वैल्यू है टेन रुपीज़ की, मार्जिन है टू पॉइंट सेवन सिक्स का, ट्वेंटी फाइव परसेंट का डिविडेंड दिया है अपनी फेस वैल्यू पर शेयर ने और एवरेज इक्विटी है वन पॉइंट एट सेवन की। पिछले काफ़ी समय से लगातार कंपनी अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड देती आई है, हर साल शेयर होल्डर को अपनी डिविडेंड देती आई कंपनी। दोस्तों हम कंपनी के एक साल के चार्ट को एनालाइज करेंगे जिसमें हम शेयर के 50 डी एम ए और 200 डी एम ए को भी एनालाइज करेंगे। तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पर जो शेयर का प्राइस है वो है ट्वेंटी एट्थ मार्च को ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में, जब है वो one twenty nine rupees eighty five पैसे का। इसके बाद शेयर का प्राइस बढ़ता हुआ ऊपर गया था और शेयर का प्राइस बढ़ता हुआ अपने हाई पर पहुंचा था। उसके बाद अगर हम देख रहे हैं कि यहाँ पर जो शेयर का प्राइस है वो अभी है four hundred eighty six point two five का। साथ ही यहाँ पर शेयर का फिफ्टी डी एम ए two hundred D M A को हम देख रहे हैं तो इस केस में जो शेयर का फिफ्टी डी एम ए है वो है four hundred fifteen sixteen point eight five, जबकि टू हंड्रेड डी एम ए है three hundred two point one six. Current level में जो शेयर है वो अपने फिफ्टी डी एम ए two hundred D M A दोनों से ही ऊपर ट्रेड करता हुआ दिखाई देता है। कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट को हम एनालाइज करते हैं, जहां पर क्वार्टरली रिजल्ट को हम देख रहे हैं कि कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट में क्या चेंजेस आई हैं। यहाँ पे हम देखेंगे सेल्स को और कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट में क्या चेंजेस आई है, तो आइए एनालाइज करते हैं। तो यहाँ हम देखेंगे कि यहाँ पर जो दिसंबर, मार्च, जून 23, सितंबर 23 और दिसंबर 23 के अंदर, यानी दिसंबर 22 से लेकर के दिसंबर 23 तक क्या चेंज आई है। तो सेल में अगर हम देखते हैं लास्ट दिसंबर 22 में 67 करोड़ की थी, मार्च में इसमें थोड़ी कमी आई है। और अगर हम आगे चलते हैं सितंबर 23 और दिसंबर 23 तो हम देख रहे हैं कि इसमें क्लियरली इंप्रूवमेंट आता हुआ दिखाई देता है। साथ ही कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट को हम देखेंगे तो दिसंबर 22 में ये नेगेटिव था 11 का, मार्च 23 में ये माइनस फिफ्टीन सिक्सटीन था, उसके बाद जून 23 में माइनस फिफ्टीन, लेकिन उसके बाद सितंबर 23 और दिसंबर 23 को हम देखते हैं तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट एक पॉजिटिव हुआ है और उसमें लगातार इंप्रूवमेंट दिखाई देता है। Share holding पैटर्न को हम एनालाइज करेंगे तो यहाँ पर प्रमोटर्स, एफ I Is, D I S और पब्लिक की क्या इसके अंदर हिस्सेदारी है उसको भी देखेंगे। दिसंबर 23 के अंदर जो प्रमोटर्स हैं उसमें 72.76% हिस्सेदारी प्रमोटर्स की है, एफ I S का इसके अंदर है 1.66% की ओनरशिप, डी I S का 1.44% है जिसमें म्यूचुअल फंड भी हैं और जनरल पब्लिक का इसके अंदर 24.13% की होल्डिंग है।
वापस आते हैं अपने चार्ट पैटर्न पर। हम चार्ट पैटर्न को जब एनालाइज करेंगे तो हम देखेंगे कि शेयर के अंदर काफ़ी अच्छी वॉल्यूम्स हमें दिखाई देती हैं। तो यहाँ अगर हम मैं नीचे आपको दिखाऊंगा तो इसके अंदर देखेंगे कि वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है शेयर के अंदर, लगातार शेयर में काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम बनी हुई है। साथ ही आरएसआई में भी काफ़ी ज़्यादा हमें इंप्रूवमेंट दिखाई देती है। और इसके अंदर अगर मैं यहाँ पे आपको इंडिकेट कर दिखाऊंगा तो लगातार शेयर के अंदर बाइंग अपॉर्चुनिटी बनी हुई है और इसमें जो बायस हैं वो लगातार हावी हैं। करंट में जो आरएसआई है वो हमें यहाँ पर 62 के आसपास चलता हुआ दिखाई देता है। साथ ही अगर मैं यहाँ पर वॉल्यूम्स को के साथ साथ आपके करंट लेवल को देखेंगे तो करंट में जो शेयर का प्राइस है 486 का है। इसका सपोर्ट लेवल हम देखेंगे तो सपोर्ट लेवल इसका आता है फोर हंड्रेड फिफ्टी फाइव रुपीज़ का और करंट में जो शेयर है अपने सपोर्ट लेवल से काफ़ी ऊपर ट्रेड करता हुआ दिखाई देता है। इसके पहले जो शेयर का हाई गया था वो था five hundred twenty rupees sixty पैसे का, जो शेयर ने थर्टी फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर को बनाया था। अब आने वाले समय में शेयर और किस लेवल तक जा सकता है, तो मेरा ये मानना है कि शेयर में आने वाले समय में काफ़ी अच्छी पोटेंशियल है और शेयर आसानी से यदि हम लंबे समय तक बने रहते हैं तो इसका जो छः से सात महीने का जो अगला टारगेट है वो लगभग छः सौ रुपये तक जा सकता है शेयर, यदि हम इस शेयर में बने रहते हैं तो। तो आप इस शेयर में एक अच्छा रिटर्न ले सकते हैं, काफ़ी जानी मानी कंपनी है। तो दोस्तों किसी भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले उसके बारे में आपको सभी जानकारी ज़रूर एकत्रित कर लेनी चाहिए, तभी उसमें इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। लेकिन हम इस शेयर को देखते हैं तो शेयर में लगातार एक अप मूवमेंट बना हुआ है और आने वाले समय में इसमें अच्छा रिटर्न हमें देखने को मिल सकता है। तो आप इसमें इन्वेस्टमेंट करके एक अच्छा रिटर्न ले सकते हैं, लेकिन इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप उसके बारे में सभी रिस्क एंड रिवार्ड्स को जरूर जान लें। यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you for watching.